नाज़रीन आदाब। मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के इस तालीमी प्रोग्राम में मैं सरमद यासीन भट्ट आप सबका इस्तकबाल करती हूँ। आज के इस तालीमी प्रोग्राम में जिस मौजू पर हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं वो है Assessment of Personality यानी शख्सियत की जांच, जिस पे ख़ास तौर पर आज हम Non-Projective Techniques के बारे में डिस्कस करेंगे जो बीएड के साल अव्वल के तलबा के लिए है। और इस मौजू पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सदर शोबा तालीम व तरबियत प्रोफेसर मोहम्मद मुशाहिद साहब। A very warm welcome to you sir, मैं आपका इस प्रोग्राम में इस्तकबाल करती हूँ।
शुक्रिया, thank you very much.
Dear students, let me tell you the sequence of today's program. इस प्रोग्राम की तरतीब मैं आपको बताती चलूँ। इस प्रोग्राम में हम Non-Projective Techniques के बारे में सबसे पहले डिस्कस करेंगे और उसके बाद जो मुख्तलिफ Non-Projective Techniques हैं जिसमें observation, interview, rating scale, checklist, attitude और एनेक्डोटल रिकॉर्ड है, उनको हम समझने की कोशिश करेंगे। सर, सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि Non-Projective Techniques किसे कहेंगे?
शख्सियत की जो है टेस्ट में या असेसमेंट ऑफ जो है पर्सनालिटी में जैसा कि हमको मालूम है कि दो तरीक़े हैं, एक है प्रोजेक्टिव टेक्निक और दूसरा है Non-Projective Technique।
हम्म। जी।
ये जो है टेक्निक को बताने से पहले मैं ये जो है बेहतर महसूस करता हूँ कि थोड़ा सा शख्सियत के बारे में भी मैं बताऊँ आपको।
जी।
ये हम सभी को पता है कि शख्सियत की जांच जो है या शख्सियत जो है बज़ाहिर ख़ुद एक जो है बहुत ही पेचीदा चीज़ है।
जी बिल्कुल।
एक इंसान क्या है, वो कैसे सोचता है, है ना, वो क्या सोच रहा है, उसके दिमाग में क्या चल रहा है, वो क्या कर रहा है, इसकी जांच कोई आसान काम नहीं है, बहुत पेचीदा है।
हम्म हम्म। बिल्कुल। हम्म।
फिर भी माहिरीन नफ्सियात ने बहुत हद तक कोशिश की है कि एक इंसान की शख्सियत यानी कि पर्सनालिटी की जांच करे, उसकी मालूमात जो है हासिल करे।
हम्म।
तो इसी सिमत में दो टेक्निक हैं, एक है प्रोजेक्टिव और दूसरा है Non-Projective.
नॉन Projective.
या अगर हम आ, जो है आसान जो है ज़बान में ये कहें कि शख्सियत के दो पहलू हैं, एक है ज़ाहिरी और दूसरा है बातिनी।
जी। बात नहीं।
तो बातिनी पहलू की तो जांच तो बहुत ही मुश्किल है। इससे पहले हमने जो है प्रोजेक्टिव टेक्निक के बारे में हमने जो है जो है डिस्कस किया है ऑलरेडी, है ना।
जी। जी।
अब हम जो है Non-Projective Technique के बारे में हम जो है मालूमात हासिल करेंगे, जो कि एक शख्स की पर्सनालिटी या शख्सियत की जांच की कोशिश करता है।
हम्म। जी।
इसमें जो है सबसे जो है पहला या सबसे अहम जो जो तरीक़ाकार है या जो टेक्निक है वो है ऑब्ज़र्वेशन, जिसको हम उर्दू में कहते हैं मुशाहिदाती तरीक़ा।
हम्म जी। मुशाहिदा।
इसमें एक साइकोलॉजिस्ट जिस शख्स की पर्सनालिटी के बारे में मालूमात हासिल करना चाहता है उसको ऑब्ज़र्व करता है, उसका मुशाहिदा करता है, उसके बिहेवियर का, उसके बर्ताव का मुशाहिदा करता है।
हम्म हम्म जी। हम्म हम्म
और हमें ये अपने जहन में रखना चाहिए कि नफ्सियाती या नफ्सियात के तौर पर या मज़मून नफ्सियात में जब हम शख्सियत की जांच करते हैं तो जिस की शख्सियत की जांच हो रही है उसको मालूम नहीं रहना चाहिए।
हम्म नहीं होना चाहिए।
बिल्कुल अगर उसको मालूम हो जाए, मिसाल के तौर पर अगर मैं आपकी शख्सियत की जांच कर रहा हूँ और मैं आपसे मैं बता दूँ कि मैं आपकी शख्सियत की जांच कर रहा हूँ और मैं आपके हर बिहेवियर का मुशाहिदा कर रहा हूँ, तो आप बिल्कुल कॉन्शियस हो जाएंगे, है ना।
जी। हम्म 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 जी। कॉन्शियस हो जाएंगे जी। बहुत सारी प्रिटेंस करने लगूंगी कि मैं इस तरीके से जी।
बिल्कुल आप जो है बर्ताव बहुत सोच समझ के बातचीत करना, गुफ्तगू करना, चलना या ये सब सारी चीज़ें, तो इंसान जो है कॉन्शियस हो जाता है।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
तो इसलिए ये शर्त है, ये कंडीशन है नफ्सियाती मुताले में कि जब हम कभी भी किसी भी जो है शख्सियत की हम जांच करते हैं या पर्सनालिटी का असेस करते हैं तो जिसका असेसमेंट हो रहा है उसको नहीं पता होना चाहिए।
जी। हम्म हम्म। जी
तो अब आइए हम जो है मुशाहिदाती तरीक़ा क्या है।
हम्म
देखिए ये जो है एक ऐसा टेक्निक है, जैसा कि नाम ही से जाहिर है, एक शख्स या माहिर नफ्सियात कह लीजिए या एक्सपर्ट कह लीजिए या मुशाहिद कह लीजिए या ऑब्जर्वर कह लीजिए, वो दूसरे शख्स के पर्सनालिटी को ऑब्जर्व करता है, बिहेवियर को ऑब्जर्व करता है।
हम्म जी। हम्म हम्म। जी।
ये ऑब्जर्वेशन या ये मुशाहिदा रोड पर चलते हुए जो है हो सकता है, कमरे जमात में हो सकता है, अपने दोस्तों अहबाब के साथ कोई कैसे इंटरेक्ट करता है, घर में उसका जो है कैसा जो है बिहेवियर है, है ना।
हम्म कहीं पर भी हो सकता है। हम्म। हम्म जी। हम्म
तो इस तरह से जो शख्सियत की जांच करने वाला है वो हर वक्त हर जगह पर वो उसको ऑब्जर्व करता है।
हम्म हम्म। जी।
एक बात जो है जहन में रखनी चाहिए कि ये ऑब्जर्वेशन जो है बहुत आसान जो है काम नहीं है, है ना।
हम्म हम्म। नहीं है बिल्कुल।
और चूँकि एक शख्स दूसरे शख्स को ऑब्जर्व कर रहा है तो वो भी एक इंसान है, है ना, है ना, वो सब्जेक्टिव हो सकता है, है ना, हो सकता है।
हम्म जी। सब्जेक्टिविटी आ सकती है यहाँ पे। हम्म।
लेकिन इसके लिए इसीलिए कहा जाता है कि नफ्सियाती मैदान में एक ऑब्जर्वर को एक्सपर्ट रहना चाहिए और बिल्कुल न्यूट्रल जो है रहना चाहिए, और जो भी, हाँ, जो भी ऑब्जर्वेशन करे उस वक्त वो नोट कर ले, क्योंकि ये ज़रूरी नहीं कि वो याद रहे उसको, भूल भी सकता है, तो इसलिए वो जो है नोट करता रहे।
हम्म बिल्कुल। हम्म हम्म। कोई बायसनेस नहीं होनी चाहिए। हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी बिल्कुल। हम्म हम्म।
और आखिर में एक नतीजे पर, एक कंक्लूजन पे इंसान जो है पहुंच सकता है कि ये शख्स जो है बर्ताव के एतबार से, बिहेवियर के एतबार से ऐसा है।
जी। हम्म हम्म। ओके।
तो ये ऑब्जर्वेशन टेक्निक है शख्सियत की जांच के लिए, जो कि जो है काफ़ी अहम है।
हम्म हम्म। इस तरीके से हम उसकी पर्सनालिटी को असेस कर सकते हैं।
जी जी जी
तो अगर हम दूसरी टेक्निक की तरफ आएँ, क्वेश्चनायर, तो उससे किस तरीके से असेस किया जा सकता है?
जी। क्वेश्चनायर ये एक जो है सवालनामा है। हम लोग अक्सर व बेशतर जब जो है जो है रिसर्च के लिए या जो है कोई भी डेटा कलेक्शन के लिए जाते हैं तो क्वेश्चनायर जो है हम लोगों के पास रहता है।
जी। जी।
तो हम तो अपने तहकीक के लिए हम उस जो है क्वेश्चनायर का जो है इस्तेमाल करते हैं।
हम्म हम्म।
लेकिन यहाँ पर चूँकि मकसद है शख्सियत की जांच, असेसमेंट ऑफ the personality, तो जिस शख्स की शख्सियत की जांच हमारा मकसद है तो कुछ सवालात की शक्ल में, कुछ सवालात, चाहे वो स्टेटमेंट है चाहे जो भी है, चूँकि जो है क्वेश्चनायर जो है ये जो कहा जा रहा है, तो कुछ सवालात की शक्ल में हम कुछ नोट डाउन कर लेते हैं और जिसकी शख्सियत की जांच हो रही है उसको हम दे देते हैं कि आप इन सवालों के जवाब दीजिए।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म। क्वेश्चनायर। जी।
तो जब वो इंसान उन सवालात के जवाब देता है, चूँकि मकसद है पर्सनालिटी टेस्ट, मकसद है शख्सियत की जांच, तो ऐसे ऐसे सवालात होते हैं जिसकी मदद से वो इंसान जो है उस शख्स के जो वो जो रिस्पांस देता है, जो अपने सोच के मुताबिक, अपने जो है समझ के मुताबिक, अपने एहसासात और ख़यालात, अपने रवैये के मुताबिक, तो वो जो कुछ भी रिस्पांस देता है, है ना, रिटर्न शक्ल में, उससे उसकी पर्सनालिटी जब उसको जो है एनालाइज जो है किया जाता है मुख्तलिफ जो है पैमानों पर, तो फिर उसकी शख्सियत के बारे में बहुत कुछ जो है मालूमात हासिल हो सकता है, जाना जा सकता है।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म। उससे उसकी पर्सनालिटी रिफ्लेक्ट होती है। हम्म हम्म। जी। जाना जा सकता है। जी।
तो यही है क्वेश्चनायर का टेक्निक।
बिल्कुल। जी, तो इंटरव्यू क्या रोल प्ले करता है असेसमेंट में?
इंटरव्यू देखिए, नाम से ही जो है जो है ज़ाहिर है कि ये जो है oral communication between two persons हैं या two groups of the person है।
जी। हम्म हम्म।
एक इंटरव्यूअर होता है और एक इंटरव्यूई होती है, है ना।
वही होता।
इंटरव्यूअर है ना अकेला शख्स भी हो सकता है और ग्रुप ऑफ जो है एक्सपर्ट्स भी हो सकते हैं।
हम्म हम्म। जी।
हम अक्सर व बेशतर जो है मुसाबक़ती या कॉम्पिटिटिव टेस्ट में इंटरव्यू जो है फेस जो है करते हैं, या हमने सुना है कि इंटरव्यू बोर्ड बैठी रहती है दाखिले के वक्त में, जितने भी जो है प्रीमियर इंस्टीट्यूशंस हैं या जो है नौकरी के लिए या जो है यूपीएससी वगैरह के लिए इंटरव्यू जो है होता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी। जी जी। हम्म हम्म हम्म। वहाँ पर बिल्कुल, वहाँ पर पर्सनालिटी को असेस किया जाता है।
और हम ये भी सुनते हैं कि इंटरव्यू बोर्ड में एक जो है साइकोलॉजिस्ट भी रहते हैं, जिनका मकसद जो है वो सब्जेक्ट नॉलेज वगैरह वगैरह नहीं रहता है, बल्कि जो है इंटरव्यूई की पर्सनालिटी को असेस करना होता है कि वो जो है इंटरव्यू रूम में कैसे दाखिल हो रहा है, वो कैसे बैठ रहा है, उसके बॉडी का जेस्चर और पोस्चर कैसा है, उसके सवाल या उसके जवाब या उसके रिस्पॉन्ड का जो है जो है ना तरीक़ा कैसा है।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। असेस करना। हम्म हम्म। हम्म हम्म। बॉडी लैंग्वेज कैसा है? हम्म। तरीका कैसा है? हम्म हम्म।
जो मुख्तसरन हम जो ये कह सकते हैं कि इंटरव्यू एक ऐसा तरीक़ा है जिसमें एक इंसान दूसरे इंसान की शख्सियत की जांच उसके ओरल रिस्पॉन्सेस से, ज़बानी गुफ्तगू से, बातचीत के ज़रिए जो है वो मालूमात हासिल जो है करता है।
हम्म। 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 हम्म।
और इंटरव्यू जो है मुख्तलिफ़ जो है तरीक़ों का होता है, एक स्ट्रक्चर्ड है, एक अनस्ट्रक्चर्ड है, है ना, एक ग्रुप है, एक इंडिविजुअल है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये डिपेंड करता है situation to situation, time to time कि जो है मकसद क्या है।
हम्म। जी। हम्म।
तो पर्सनालिटी को असेस करने के लिए हम डिफरेंट जो है टाइप्स ऑफ इंटरव्यू का हम जो है इस्तेमाल जो है कर सकते हैं, जिसमें ज़बानी तौर पर ज़बानी तौर पर इजहार ख़याल जो है किया जाता है या जो है तबादला ख़याल किया जाता है, सवालात व जवाबात की शक्ल में या अपनी राय की शक्ल में।
हम्म। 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 हम्म।
तो उससे क्या होता है कि इंसान जो है लाशऊरी तौर पर जो जवाबात देता है, जो रिस्पॉन्सेस देता है, तो बहुत कुछ अपने बारे में जो बता देता है कि वो क्या सोचता है, कैसे सोचता है, उसकी पसंदीदगी क्या है, उसकी नापसंदीदगी क्या है, उसके एहसासात कैसे हैं, उसके तफक्कुरात कैसे हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो इस तरह से इंटरव्यू एक जो है बहुत अहम जो है टाइप है या किस्म है एक जो है पर्सनालिटी को असेस करने के लिए,
हम्म। हम्म। जिसमें हम ये कह सकते हैं कि बातचीत के ज़रिए किसी की पर्सनालिटी को असेस कर सकते हैं।
जी जी, गुफ्तगू के ज़रिए, बातचीत के ज़रिए। लेकिन ये शर्त है कि जिसकी पर्सनालिटी टेस्ट हो रही है उसको जो है पता नहीं चले कि कि जो है, हाँ, यस यस।
हम्म। हम उसकी पर्सनालिटी को असेस कर रहे हैं। जी बिल्कुल। तो नेक्स्ट हम रेटिंग स्केल की तरफ आते हैं। रेटिंग स्केल से कैसे असेसमेंट होता है?
देखिए, रेटिंग स्केल जैसा कि नाम से ही जो है जाहिर है, ये एक स्केल है, ये स्केल है, दिया गया स्केल है, उस पर हम किसी भी शख्स के किसी भी मखसूस जो है खूबियों को, चाहे लीडरशिप क्वालिटी हो या टीचिंग की क्वालिटी हो या जो है खिलाड़ी का जो कायदाना जो है सलाहियत है।
हम्म। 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 हम्म।
मिसाल के तौर पर हम एक स्टूडेंट से जो है कमरा जमात में जाते हैं, एक जो है माहिर नफ्सियात, और वो किसी मखसूस टीचर के बारे में, किसी मखसूस टीचर की टीचिंग एबिलिटी के बारे में वो जानना चाहता है, तो कमरे जमात में जाता है और बच्चों से ये पूछता है और एक स्केल जो है दे देता है, दर्जे पैमा कहते हैं एक स्केल, और अक्सर वो बेशतर three point, five point, seven point scale जो है ये रहता है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी। five point seven जी।
तो इसमें क्या है, एक इंसान दूसरे इंसान के बारे में एक दिए हुए स्केल पर बताता है कि वो उसको कहाँ पर रखता है, वो कहाँ पर वो रेट कर रहा है, और वो अपने एहसासात, ख़यालात और सोच फ़िक्र के मुताबिक, है ना, अपने रवैयों के मुताबिक वो बहुत कुछ जो है बताता है।
हम्म। रेट कर रहा है वो उसको। हम्म। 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 हम्म।
तो मिसाल के तौर पर जैसा कि मैंने कहा आपको कि एक टीचर की जो है टीचिंग जो है पोटेंशियलिटीज़ के बारे में रेट करना, मान लीजिए कि एक्स वाई जेड कोई टीचर है, तो बच्चों से ये पूछा जाए कि ये एक्स टीचर हैं, इनकी टीचिंग के बारे में आप अपनी रेटिंग दीजिए।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
मिसाल के तौर पर औसत और जो है अच्छा, बहुत अच्छा, औसत से कम या अच्छा नहीं।
हम्म। हम्म। जी।
इसी तरह से कायदाना सलाहियत, इसी तरह से ईमानदारी।
हम्म हम्म हम्म। जी।
तो हम एक दिए हुए स्केल पर हम किसी भी मखसूस इंसान के सिफ़ात या खुसूसियात को जब हम रेट करते हैं, मिसाल के तौर पर मेरे पास एक पेन है, ये पेन है, मैं आपसे ये कहूँ कि ये एक पेन है, है ना, इस कलम की आपको कीमत को जो है बतानी है, जिसमें मैं जो है आपको पांच कीमत इस पेन का बता रहा हूँ, thirty rupees, fifty rupees, seventy rupees, ninety rupees और हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़।
हम्म। हम्म हम्म। जी। हम्म। हम्म हम्म। जी। हम्म। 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 हम्म।
आप बताइए इसका रेट क्या?
पहले से Ninety rupees. हम्म।
Ninety rupees. इसी तरह से हम किसी दूसरे से भी हम पूछ सकते हैं, तीसरे से पूछ सकते हैं, चौथे से पूछ सकते हैं।
हम्म हम्म। जी।
तो क्या ये जो है ज़रूरी है कि सभी एक ही रेट को बताएं?
बिल्कुल भी नहीं।
नहीं, वो अपने अपने तौर पर इस पेन को जो उनके समझ में आएगा कि इसका रेट क्या होना चाहिए वो बताएंगे।
जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म जी।
इसी तरह से जब इंसान की शख्सियत की जब हम जांच करते हैं तो इंसान की शख्सियत का कोई भी पहलू है, कोई भी पहलू है, उस पहलू के बारे में है ना एक इंसान से हम मालूमात हासिल करते हैं दिए हुए एक स्केल पर, तो फिर उस इंसान के बारे में उसके मखसूस जो है सिफात के बारे में जो है अंदाज़ा जो है लग जाता है और माहिर नफ्सियात उसका जो तज्ज़िया करते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। उसके बाद। हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी। हम्म। डेली लाइफ में भी सर हम रेटिंग का अक्सर इस्तेमाल करते हैं, जैसे कोई खाना ऑर्डर किया ज़ोमैटो से, ओला से, तो उसमें भी रेटिंग के ज़रिए हम अपनी वो असेस हम बता सकते हैं कि वो हमारा असेसमेंट कर ले हैं।
जी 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 बिल्कुल वही है, वही रेटिंग स्केल है।
बिल्कुल। तो नेक्स्ट हम चेकलिस्ट की तरफ आते हैं।
देखिए जैसे कि नाम से ही जो जाहिर है कि चेक लिस्ट, एक लिस्ट दिया हुआ है उस पर चेक करना है।
जी। जी।
ये अक्सर व बेशतर जो है तालीम और तरबियत में या Education के फील्ड में या स्टूडेंट की जो है जो है मुख्तलिफ जो है फीचर्स या कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में दिए हुए लिस्ट पर टिक करना रहता है कि मिसाल के तौर पर एक बच्चा है, उसकी सिंसियरिटी, रेगुलरिटी और पंक्चुअलिटी के बारे में जो है चेक करना है, तो वो लिस्ट जो है बना रहता है एक लिस्ट एक शख्स के बारे में, तो उसकी सिफात क्या क्या हैं, वो रेगुलर है, पंक्चुअल है, या होमवर्क करता है नहीं करता है, है ना, जो है क्लास में एक्टिव रहता है नहीं, डिसिप्लिन रखता है वो, तो ये जो है बहुत आसान जो तरीका है।
जी। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। ओके। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म। नहीं करता। हम्म। डिसिप्लिन्ड है। हम्म हम्म। हम्म।
तो यहाँ पर क्या है, एक जो है लिस्ट दी हुई होती है,
हम्म। जी। उस लिस्ट पे हम पूरा टिक करते हैं।
हम टिक करके हम उस शख्स के बारे में जो है मालूमात जो है हासिल कर लेते हैं।
हम्म हम्म। कर सकते हैं। तो एटीट्यूड का क्या रोल रहता है सर इसमें?
देखिए एटीट्यूड जो है रवैया को हम कहते हैं और ये इंसान की शख्सियत को मालूम करने का जो है बड़ा अहम जो है तरीक़ा है।
जी। हम्म। जी।
अगर आप हमसे पूछेंगे कि जो है what is attitude, attitude क्या है, तो आसान ज़बान में हम ये कह सकते हैं कि एक शख्स का दूसरे शख्स या किसी भी शय के बारे में क्या वो सोचता है, कैसा वो सोचता है, बस यही है।
hmm. हम्म हम्म। जी।
मुस्बत सोचता है उसके बारे में, मनफी सोचता है या न्यूट्रल सोचता है।
हम्म। जी।
और ये भी जहन में रहे कि एटीट्यूड एक इंसान का दूसरे इंसान या दूसरे शय के बारे में टाइम टू टाइम जो है बदलता रहता है।
हम्म। बदलता रहता है।
मिसाल के तौर पर, है ना, आज आपके तईं मेरा रवैया मुस्बत है, कल मुमकिन है कि जो मनफी हो जाए,
जी। हम्म। हम्म। हो सकता है।
तीसरे दिन मुमकिन है कि न्यूट्रल हो जाए।
जी।
तो एटीट्यूड क्या है वो जो है बदलता रहता है एक शख्स का दूसरे शख्स या जो है किसी भी शय के बारे में।
हम्म
तो ये ये चेंजेबल है।
हम्म, जिस तरह हमने जी।
तो ये जो है एक ऐसा तरीक़ा है जिसकी मदद से हम दूसरों के बारे में, है ना, हम मालूमात जो है हासिल कर सकते हैं।
हम्म जी। हम्म
अब मिसाल के तौर पर ये मिसाल हम जो है अक्सर व बेशतर सुनते हैं कि आधे गिलास पानी जो किसी को जो है दिखाया जाता है, बोला जाता है कि ये क्या दिख रहा है, तो बोलते हैं कि आधा खाली गिलास है, है ना।
हम्म जी। हम्म। खाली गिलास जी।
इसी तरह से दूसरे लोग बोलते हैं कि कि आधा भरा है।
आधा भरा हुआ गिलास।
तो इससे जो है एटीट्यूड का टेस्ट और उसकी जांच होती है।
हम्म। जी।
जो कहता है कि आधा खाली है, अक्सर वो बेशतर जो है तज्जिया करने वाले कहते हैं कि इसका मनफी एटीट्यूड है या निगेटिव एटीट्यूड वाला है, और आधा जो है भरा है उसको बोलते हैं कि पॉजिटिविटी की साइन है।
हम्म हम्म। हम्म जी। तो पॉजिटिविटी के साथ उसको देख रहा है।
तो ये एटीट्यूड स्केल है और इसकी मदद से एक शख्स की हम जो शख्सियत के बारे में मालूमात जो है हासिल कर सकते हैं।
हम्म। जी। लास्ट में एक और एनेक्डोटल रिकॉर्ड के बारे में जानना चाहूँगी कि वो किस तरीके से पर्सनालिटी की असेसमेंट में हेल्प करता है।
शख्सियत की जांच में दो तरह के जो है रिकॉर्ड होते हैं, एक होता है एनेक्डोटल रिकॉर्ड और दूसरा जो है जो है कुमुलेटिव रिकॉर्ड होता है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो एनेक्डोटल रिकॉर्ड ऐसा रिकॉर्ड है जो किसी शख्स या किसी भी फ़र्द या किसी भी बच्चे के बारे में एक मखसूस वक्त और हालत में उसके मखसूस जो सिफ़ात के बारे में मालूमात हासिल करना।
हम्म। हम्म। हम्म।
मिसाल के ज़रिए हम जो है समझ सकते हैं कि एक बच्चे की हम ईमानदारी की जांच करना चाहते हैं तो हम एक ऐसा सिचुएशन क्रिएट करेंगे कि एक मखसूस सिचुएशन में, हालत में उसकी हम ईमानदारी का हम जांच कर सकें।
जी। हम्म। हम्म।
तो एक जो है बहुत ही कॉस्टली या बहुत कीमती हम जो है मोबाइल फ़ोन रख देते हैं कहीं, और उससे उसका जो गुज़र या उसके आसपास उसको, और फिर हम जो है ऑब्ज़र्व करते रहते हैं कि देखें उस जो है मोबाइल फ़ोन को देखने के बाद उसका जो है क्या है उसका।
हम्म। उठा रहा है नहीं। हम्म हम्म।
तो अगर हम ये देखते हैं कि वो उस जो है मोबाइल फ़ोन को उठाया, जेब में रखा, दाएं बाएं देखा और चल दिया, तो उससे ये जो है पता चल गया कि वो एक ईमानदार नहीं है।
देखा और नहीं जी। नहीं है बिल्कुल।
साथ ही साथ अगर वो मोबाइल को देखा, फिर किसी ज़िम्मेदार शख्स के पास ले गया और उसको उसने रिपोर्ट किया कि ये मोबाइल हमने यहाँ, तो इससे ये पता चलता है कि वो शख्स जो है ईमानदार है।
हम्म हम्म। जी। हम्म। ईमानदार।
तो तो ये एनेक्डोटल रिकॉर्ड किसी मखसूस वक्त और हालात में जब हम किसी मखसूस इंसान की सिफ़त का हम जो है मालूमात जो है सिफ़त को मालूमात हासिल करना चाहते हैं तो ये है एनेक्डोटल रिकॉर्ड।
जी। हम्म हम्म हम्म। जी।
दूसरा इसी से जुड़ा हुआ है कुमुलेटिव रिकॉर्ड।
जी।
ये अक्सर व बेशतर अगर आपको याद होगा तो अच्छे स्कूलों में जब हम एक बच्चे का दाखिला करवाते हैं और फिर उसकी तालीम जो है मुकम्मल होने के बाद जब हम उसका स्कूल या उसका कॉलेज या उसका तालीमी जो है इदारा या इंस्टीट्यूशन को हम जो है चेंज करते हैं तो उसको डिफरेंट किस्म के रिकॉर्ड जो दिए जाते हैं।
हम्म हम्म। हम्म। जी।
एक तो उसका परफॉर्मेंस का रिकॉर्ड होता है, दूसरा कुमुलेटिव जो है रिकॉर्ड भी रहता है बच्चे का।
हम्म। रिकॉर्ड रहता है।
हर एक अच्छा स्कूल एक बच्चे का कुमुलेटिव रिकॉर्ड जो है मेंटेन करते हैं, जिसमें उसका एकेडमिक रिकॉर्ड भी होता है, सोशल रिकॉर्ड भी होता है, इमोशनल भी होता है, हेल्थ का भी होता है, रेगुलरिटी और पंक्चुअलिटी की भी होती है, एक्टिवनेस का भी होता है, उसको कोई जो बीमारी है कि नहीं।
जी। हम्म। रिकॉर्ड मेंटेन करा करता है। हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म।
तो कुमुलेशन का मतलब वो एकुमुलेशन या कुमुलेशन बतौर मजमूई मुख्तलिफ, तो ये कुमुलेटिव रिकॉर्ड है और ये तालीम में या Education के फील्ड में है ना बच्चों की जो है इम्प्रूवमेंट के लिए हर एक अच्छे स्कूल जो है कुमुलेटिव रिकॉर्ड जो है वो मेंटेन करते हैं।
उसका हम्म। जी। हम्म। हम्म। मेंटेन करते हैं।
अब देखिए सबसे अहम क्वेश्चन ये है
जी।
कि हम किस टेस्ट को हम इस्तेमाल करें एक शख्स की शख्सियत को मालूम करने के लिए, है ना।
हम्म। बिल्कुल।
तो मुख्तलिफ़ लोग जो है मुख्तलिफ़ टेस्ट के बारे में कहते हैं, लेकिन मैं तो ये कहता हूँ कि अगर एक शख्स की मुकम्मल शख्सियत को आप मालूम करना चाहते हैं तो आप प्रोजेक्टिव टेक्निक का भी जो है जो है इस्तेमाल कीजिए और Non-Projective Technique का भी इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि कोई भी टेस्ट अपने आप में मुकम्मल नहीं है।
हम्म। जी। इस्तेमाल करें। हम्म। मुकम्मल नहीं है। हम्म।
आप एक टेस्ट के ज़रिए, एक ही टेस्ट के ज़रिए आप किसी भी शख्स की पूरी शख्सियत की जो है जानकारी या, या मालूमात आप जो है नहीं हासिल कर सकते हैं।
हम्म।
अगर आप वाकई में इंटरेस्टेड हैं एक शख्स की पर्सनालिटी को टेस्ट करने के लिए तो आपके लिए ये लाजिम है कि आप डिफरेंट सेट्स ऑफ टेस्ट इस्तेमाल करें और फिर जा कर के आप किसी भी शख्स के बारे में आप ये जो है राय कायम कर सकते हैं कि ये टेस्ट ऐसा है, वैसा है या कैसा है।
हम्म। हम्म। टेस्ट्स निकालें। हम्म। हम्म।
तो मैं ये समझता हूँ कि ये जो है Non-Projective Technique थे जिसकी मदद से हम इंसान के ज़ाहिरी ज़ाहिरी या बैरूनी शख्सियत की हम बहुत हद तक जांच जो है कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
साथ ही साथ हम जो है अंदरूनी भी कैफियत का भी हम जो है टेस्ट कर सकते हैं।
हम्म।
लेकिन बतौर मजमूई अगर शख्सियत की जांच करनी है तो प्रोजेक्टिव और Non-Projective दोनों को एक साथ में इस्तेमाल करना होगा।
हम्म। दोनों का इस्तेमाल करना चाहिए। जी बिल्कुल। अज़ीज़ तलबा, आज हमने Assessment of Personality को समझने की कोशिश की, जिसमें ख़ास तौर पर Non-Projective Techniques के बारे में हमने जानने की कोशिश की, जिसमें हमने interview, rating, observation, checklist, attitude और एनेक्डोटल रिकॉर्ड्स को समझने की कोशिश की। सर, आप हमारे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ लाए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और बहुत ही आसान और ख़ूबसूरत अंदाज़ में आपने इस Assessment of Personality को हमें समझाया विद अप्रोप्रिएट एग्जांपल्स के साथ। आपने हमारे स्टूडेंट्स को अपना कीमती वक्त दिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you so much for joining us today. मज़ीद जानकारी के लिए आप इन किताबों का मुताला कर सकते हैं।
मज़ीद जानकारी के लिए आप हमें इस पते पर भी राब्ता कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी फिर किसी नए उन्वान के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। आदाब।